इलाइची एक ऐसा मसाला है जिसे कई अलगला चीजों में इस्तेमाल किया जाता है मुख्य रूप से यह भूजन, कनफेक्शनरी, पेपधार्थ, आथी बनानी और मिठाईयों में अच्छी सुगंद के लिए किया जाता है इसके अलाबा इसमें कई औसे दिये गोड़ भी पाई जाते हैं यही कारण है कि भारती नहीं बलके दुनिया भर में इसकी काफी डिमांट रहती है वहीं इसकी बिक्री भी उचे दामा में होती है ऐसे में इसकी खेती किसानों के लिए काफी फाइदेमन साबित हो सकती है भारत में बड़े पैमाने पर इलाइची की खेती की जाती है अब तक है मुखे रुप से केरल, करनाटक, आहंदरिप्ट देस और तमिलनाडू आधी राज़ जम्यों गाई जाती रही है हालाँ कि अब यूपी, बिहार के कई किसानों ने भी इसकी खेती का सफल प्रयोक किया है आएए जानते हैं कि आप इसकी खेती कैसे सुरू कर सकते हैं इलाइची की खेती के लिए दो मट मिट्टी अच्छी मानी गई है लेटी राइट मिट्टी और काली मिट्टी में भी इसकी खेती की जा सकती है इलाइची की खेत में चल निकासी की अच्छी विवस्ता होनी चाहिए रेटी ली मिट्टी पर इलाइची की खेती नहीं करनी चाहिए क्योंकि इसमें नुकसान हो सकता है इसके अलावा इलाइची की खेती के लिए 10-35 डिग्री का तापमन बहतर माना गया है इलाइची की खेती सुरू करने के लिए बारिश का मौसम सबसे सही रहता है जुलाई माह में आप खेत में इलाइची के पौदे लगा सकते हैं इस समय बारिश होने की बज़े से सिचाय की जरूरत कम पड़ती है इसके पौदों को हमेसा चाया में ही लगाना चाहिए तेज धूब कर्मी के कारण इसकी पैदावार पर बुरा आसर हो सकता है इलाइची की पौदे का तना एक से दो मीटर तक लंबा होता है इसके पौदों के बीच एक से दो फीट के दूरी होनी चाहिए इलाइची की पौदे को तियार होने में तीन से चार साल का समय लगता है प्रती हेक्टेर 135 से 150 किलो गुराम तक इलाइची की पैदावार ली जा सकती है इसकी कटाई के बाद कई दिनों तक दूप में सुखाये जाता है 18 से 24 घंटे गर्म तापमान पर सुखाने के बाद इसे हाथ, कोयर मैंट या तार की जाली से रगड़ा जाता है फिर उन्हें आकार और रंग के अनुसा छाट लिया जाता है मार्किट में लैच्ची की बिक्री 1100 से 2000 रुपे प्रत्र किलोग्राम में होती है इस तरह आप इसकी खेती से लाकों की कमाई कर सकते हैं